नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूं आपके लिए खेल जगत की बड़ी खबरें। लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की जीत में उसके तेज गेंदबाज हर्षल पटेल ने भी अहम भूमिका निभाई है। हर्षल पटेल ने डेथ ओवर्स में 17 रन दिए और मार्कस स्टोइनिस का विकेट भी झटका। मैच के बाद फाफ डुप्लेसिस ने हर्षल पटेल की तुलना ताश की गड्डी में होने वाले जोकर कार्ड से की। फाफ डुप्लेसिस ने कहा, वो हमारी टीम के जोकर हैं। जिस तरह जोकर सबके साथ शामिल हो जाता है, उसी तरह हर्षल भी हमारे लिए हैं। वो हमारे अधिक दबाव वाले वक्त के गेंदबाज हैं। जब भी मैं दबाव महसूस करता हूं, उनके हाथ में गेंद थमा देता हूं। जब हम दोनों के बीच पहली बार चर्चा हुई थी, तब उन्होंने कहा था कि मैं दबाव के समय गेंदबाजी करना चाहता हूं। लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ मैच में हर्षल पटेल सबसे किफायती साबित हुए हैं। उन्होंने इस हाई स्कोरिंग मैच में चार ओवर में 25 रन देकर एक विकेट चटकाया। उन्होंने मार्कस स्टोइनिस को रजत पाटीदार के हाथों कैच आउट कराया है। जम्मू-कश्मीर के क्रिकेटर उमरान मलिक के लिए ये अविस्मरणीय पल है। थोड़े अरसे में अनजान खिलाड़ी से भारतीय टीम में जगह बनाने का उनका सफर किसी चमत्कार से कम नहीं है। फल विक्रेता के इस 22 वर्षीय सपूत ने 2022 के आईपीएल को रोमांच से भर दिया। उनकी तेज गेंदों ने बल्लेबाजों में खौफ पैदा किया, गलतियां करने पर मजबूर किया। यॉर्कर हो या बाउंसर, उन्होंने ख्याति प्राप्त बल्लेबाजों की हवा खराब कर दी थी। उनकी तेज गेंद गेंदों पर बिखरते विकेट का नजारा ही अद्भुत था। चौदह मैचों में 22 विकेट उनकी सफलता बयां करते हैं। उमरान ने इस आईपीएल में 14 बार मैच की सबसे तेज गेंद फेंकने का कमाल किया। इस दौरान उन्होंने आईपीएल इतिहास की दूसरी सबसे तेज गेंद फेंकी, एक सौ सत्तावन किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। देर से ही सही, लेकिन अखिल भारतीय फुटबॉल फेडरेशन आईएफएफ के अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद प्रफुल्ल पटेल की भारतीय फुटबॉल से विदाई हो गई है। अब उनकी वापसी की संभावना जरा भी नहीं बची है। कारण, चार साल के तीन कार्यकाल पूरा करने और उसके बाद दो सा, दो साल फालतू लगाने के बाद भी जब उन्होंने फेडरेशन के शीर्ष पद को नहीं छोड़ा तो अंततः माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने उन्हें टीम सहित बाहर का रास्ता दिखा दिया है। दरअसल पटेल का कार्यकाल 2020 में समाप्त हो चुका था, लेकिन दो साल बाद तक भी उन्होंने फेडरेशन अध्यक्ष बने रहकर अपनी सदस्य इकाइयों को हैरान परेशान किया। तंग आकर अधिकांश इकाइयों ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और आखिरकार भारतीय फुटबॉल को एक ऐसे अध्यक्ष से निजात मिल गई जिसका कार्यकाल विवादों और विफलताओं की लंबी कहानी रहा है। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।